नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की, यानी कि मित्रों दिनांक 10 अप्रैल 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की, तो 10 अप्रैल को रविवार का वार है, साथ में चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है और पुष्य नक्षत्र है। और मित्रों सूर्य जो है वह मीन राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कर्क राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मित्रों व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले तो मित्रों जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरु जी की सीख आप अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों गुरु जी कहते हैं कि दूसरों के पास आपसे अधिक धन संपत्ति है तो इस तरह की सोच या ईर्ष्या कभी ना करें, क्योंकि ऐसा करने से धन संपत्ति आपसे दूर होने लगेगी और दूसरों के अच्छे भाग्य के लिए आशीर्वाद दें और विश्वास रखें कि यह सृष्टि में सब कुछ प्रचुर मात्रा में है। इसलिए मित्रों जीवन में गुरु जी कहते हैं कि कभी भी किसी से भी किसी भी प्रकार की ईर्ष्या ना करें। तो गुरु जी का यह ज्ञान जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरु जी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों आपको अपनी काबिलियत और अनुभवों का इस्तेमाल करते हुए परिस्थिति का सामना करना होगा। जैसे विचार मन में आएंगे उसी प्रकार से आपके काम में भी आपको बदलाव नजर आएगा और जिन तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है वे अब दूर हो सकती है। तो मित्रों दूसरों से ज़्यादा खुद की बातों पर ध्यान रखना होगा, क्योंकि कभी-कभी होता यह है कि आप दूसरों की बातों में आकर जो निर्णय आपने स्वयं ने लिए हैं वह बदल लेते हैं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है।
और काम से संबंधित गलतियों को नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। जिन कामों को बेहतर तरीके से कर सकते हैं उनका अवलोकन आपको करना होगा। इसी के साथ आपको यह भी बता दें मित्रों कि रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव महसूस होंगे, क्योंकि जीवन उतार चढ़ाव ही है। यदि इसमें सुख आएगा तो कल दुख भी आएगा। इसी के साथ व्यक्तिगत जीवन में जिम्मेदारी पूरी करने की कोशिश करें और जब तक आप आत्मनिर्भर नहीं बनते तब तक नाराजगी कम नहीं होगी और बेकार के खर्चे बढ़ सकते हैं। इस कारण आपको नुकसान हो सकता है। मित्रों, युवाओं को काम पर ध्यान देने की आवश्यकता होगी और लव रिलेशनशिप की वजह से जीवन में अस्थिरता होने लगेगी। वहीं आपके द्वारा जितने प्रयत्न हो सकते हैं उतने करने की कोशिश करें, क्योंकि प्रयत्नों से ही इंसान सफल बनता है, क्योंकि प्रयत्न ही हर सफलता की सबसे पहली कहानी होती है। परिस्थिति पर पूरी तरह से आपका नियंत्रण नहीं होगा, लेकिन मेहनत करके कई पहलुओं को अपने पक्ष में कर पाना आपके लिए संभव हो सकता है। मित्रों, निराशा की वजह से आप गलत निर्णय लेने से बचें, क्योंकि कभी-कभी गलत निर्णय ही आपकी नाकामयाबी का यही वजह होती है। मित्रों, क्लाइंट से मिल रहे काम को स्वीकार करें और पार्टनर्स को व्यक्तिगत जीवन पर ध्यान देना होगा, तभी रिलेशनशिप ठीक कर पाना आपके लिए संभव होगा। वहीं शरीर पर लगी हुई चोट को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। दिन की शुरुआत में ही आपके खर्च बढ़ सकते हैं, तो जीवन शैली को बेहतर बनाने के लिए आपको ये खर्च रोकने होंगे। लेकिन यह खर्च जो है यह ज़्यादा मामूली खर्च नहीं है। आप ज़रूरत से ज़्यादा मौज मस्ती को महत्व दे रहे हैं, इस कारण कठिनाइयाँ बढ़ सकती है और आप परिस्थितियों को समझकर हल करने की कोशिश करें, क्योंकि जब तक आप परिस्थितियों को समझेंगे नहीं तब तक परिस्थितियाँ हल कैसे होगी। और काम से संबंधित टारगेट तय करके उस पर टिके रहने की कोशिश करें। पार्टनर को थोड़ा वक्त देने की आवश्यकता है। जब तक विचारों में स्पष्टता नहीं आती तब तक बात नहीं कर पाएंगे और गलत खान-पान की वजह से सेहत बिगड़ सकती है। मित्रों, आपके संयम की परीक्षा ली जा सकती है। अटके हुए पैसे प्राप्त करने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी होगी और किसी भी व्यक्ति को उधार देने से इस समय आपको बचना है। आपके द्वारा की गई मदद से आपका नुकसान हो सकता है और मानसिक कलेश भी हो सकता है। मित्रों, नेचुरल प्रोडक्ट से जुड़े हुए लोगों को मार्केटिंग से संबंधित नई बातें सीखकर अपनाने की आवश्यकता होगी, क्योंकि मार्केट से संबंधित जब बात आप सीखेंगे और जिन बातों का आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ेगा वही बातें आपको मार्केट में सफल बनाएगी।
वहीं विवाह से संबंधित निर्णय मंजूरी होने में वक्त लगेगा। तो जीवन से संबंधित हर एक बात के बारे में आपको चिंता महसूस हो सकती है और आप अपने प्रयत्न कर रहे हैं, फिर भी किसी न किसी बात में कमी महसूस होती रहेगी। तो अपनी क्षमताएं हर दिन बदलती है, इसलिए तनाव से बचें, क्योंकि कुछ भी स्थिर नहीं रहता है मित्रों। समय के साथ कुछ न कुछ परिवर्तन देखने को हर किसी को अपने जीवन में मिलते ही हैं। काम से संबंधित स्किल्स को सीखने की आप कोशिश करें और पार्टनर की बातों को समझने के लिए उनको थोड़ा और वक्त देने की कोशिश करें, उनके साथ वक्त बिताएं, उनकी बातों को समझें, वह आपसे क्या कहना चाह रहे हैं। मित्रों, अपने बातों पर अड़े रहने से आपको प्रगति प्राप्त नहीं हो रही है। अब व्यक्तित्व का विकास भी रुका हुआ है, तो अहंकार से बचने की कोशिश करें। अहंकार और जिद्दी स्वभाव की वजह से लोगों के साथ दूरियां बढ़ सकती है और आर्थिक परिस्थिति में जब तक सुधार नजर नहीं होता तब तक काम की क्वालिटी और मार्केटिंग पर बारीकी से ध्यान देना होगा। व्यक्तिगत जीवन में आ रही समस्याओं की वजह से पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में बदलाव ना आए, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि मित्रों व्यक्तिगत बातें आपके प्रेम संबंध में आएगी। आपके प्रेम संबंध में व्यक्तिगत आनों का आना मतलब कि प्रेम संबंध में दिक्कतें महसूस करने जैसा है। मित्रों, परिवार के लोगों की अनुमति और हर बात में उनका सहयोग पाने की इच्छा आपसी संबंधों को सुधार रही है। अब लोगों की अपेक्षाओं को ध्यान में रखते हुए अपनी भावनाओं का भी विशेष ध्यान रखें और पारिवारिक व्यापार से जुड़े हुए लोगों को काम में रुकावटें आ सकती है। पति पत्नी में प्रेम बना रहेगा, लेकिन यही प्रेम आपको कंटिन्यू रखना होगा और बच्चे और बुजुर्गों की सेहत का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। इसी के साथ मित्रों, पैसों से संबंधित बातों को महत्व देते हुए निर्णय लेने से बचें और नई समस्या बढ़ सकती है। तो रिलेशनशिप में अस्थिरता और मुश्किल कामों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ठीक से बात करते रहेंगे तो तनाव दूर हो सकता है। और स्टॉक मार्केट क्षेत्र से जुड़े लोगों को किसी भी प्रकार की रिस्क नहीं लेनी है, ना ही नए से निवेश करें और किसी व्यक्ति के लिए महसूस हो रहे आकर्षण को प्रेम ना समझे, क्योंकि यह प्रेम बिल्कुल भी नहीं है, यह केवल एक आकर्षण है और एसिडिटी आपको हो सकती है। तो एसिडिटी से बचाव रखने के लिए आप थोड़ा सा विशेष ध्यान रखिए अपने खान पान का। बार बार खुद की गलतियों के कारण आपको चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। जब तक आप पूरी तरह से ध्यान देकर काम नहीं करेंगे तब तक जरूरी बातों को समझना मुश्किल होगा। आपके द्वारा हो रही गलतियों के कारण अन्य लोगों को भी तकलीफ से गुजरना पड़ रहा है, तो काम से संबंधित अवसर का आप ठीक से इस्तेमाल करें।
ये भविष्य में अनेक कामों को तय करेंगे और रिलेशनशिप से संबंधित निर्णय पर परिवार की अनुमति लेने में वक्त लग सकता है। इसी के साथ मित्रों, किसी एक बात पर अटके रहने से अन्य कामों में प्रगति अटक सकती है। तो अपने विचारों को सीमित रखने के कारण आपको अवसर भी सीमित तरीके से नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में आप विशेष बात का ध्यान रखिए कि अपने अवसरों में थोड़ा सा बदलाव लाएं, अपने विचारों में थोड़ी सी निकटता लाएं, व्यक्तिगत दायरे से बाहर निकलकर थोड़ा बहुत रिस्क लेते हुए नई बातों का अनुभव लेना बहुत जरूरी है। मित्रों, सोने चांदी के व्यापार से जुड़े हुए लोगों को मार्केटिंग के नए तरीके अपनाने की आवश्यकता है और पार्टनर के लिए प्रेम और निष्ठा बढ़ती हुई नजर आएगी। पैर से संबंधित तकलीफ आपको हो सकती है, तो अनेक समस्याओं का सामना होने के बाद भी आपका विश्वास बना रहेगा। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा व पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से अभी जुड़ जाइए।